Cartenon Tample तुम्हें याद ही होगा क्योंकि JinWoo को पावर्स यहीं से मिली थी एंड इसी टेम्पल में JinWoo वापस से एक बार जाने वाला है एंड सिस्टम क्रिएटर से इसका बदला लेने वाला है और इसी वजह से JinWoo पूरे solo leveling में इस फाइट को सबसे ज्यादा एंजॉय करता है। हाँ, ये दांत भी टूटेंगे। तो JinWoo Cartenon Tample में पहुंचता है इस की की मदद से जो उसे रिवॉर्ड में मिली थी। तो इसका रिमेनिंग टाइम पूरा होने के बाद सिस्टम उसे Cartenon Tample की लोकेशन बताता है जिसका गेट एक स्कूल में अपीयर हुआ था। एंड JinWoo जैसे ही वहां पहुंचता है तो वो शॉक हो जाता है कि इस गेट को अपीयर हुए 3 दिन हो चुके हैं, जबकि उसे इस गेट के बारे में सिस्टम से अभी पता चला है। और इसी के साथ वो गेट के अंदर एंटर हो जाता है जहाँ पहले से एक असोल्ट टीम मौजूद थी, क्योंकि उनके हिसाब से ये एक नॉर्मल सी रैंक डंजन है और वो उस बड़े से गेट को खोलने की कोशिश कर रहे होते हैं। तभी उन्हें एक आवाज डरा देती है जो थी JinWoo की कि ये एक ट्रैप है, तो तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए एंड हंटर एसोसिएशन वालों को इन्फॉर्म कर देना चाहिए कि ये एक डबल डंजन है। बट इस पर बाकी के हंटर्स भी हमें नहीं, तुझे जाना चाहिए क्योंकि हमारे पास इस डंजन के सारे राइट्स हैं। जिस पर JinWoo भी उस बड़े से गेट को अपनी की से खोल देता है और कहता है चलो अब अंदर जाओ। एंड उस असोल्ट टीम का लीडर अंदर जाता है तो उस पर एक स्टेचू हमला कर देता है एंड यहाँ उसे कुछ हो पाता उससे पहले ही JinWoo उसे बाहर खींच लेता है और कहता है अब भी तुम अंदर जाना चाहोगे। एंड इसी के साथ JinWoo Cartenon Tample में एंटर हो जाता है और उसके अंदर जाते ही वो गेट क्लोज हो जाता है। वहीं JinWoo पिछले वाले इंसिडेंट को दिमाग में रखकर सोच रहा होता है ये सब यहीं से स्टार्ट हुआ था एंड अब मैं फिर से एक बार यहीं पर आ चुका हूँ। ये स्टेचू कोई मॉन्स्टर या जिंदा जीव नहीं है, ये सब एक पपेट है। एंड फिर हमें पता चलता है जिसका ये मैजिक है उसका सिर्फ एक ही सोर्स है और JinWoo जाकर खड़ा हो जाता है आर्किटेक्ट के स्टेचू के सामने ये कहते हुए कि वो सोर्स तुम ही हो और आर्किटेक्ट से कहता है ये एकदम सही टाइम है तुम्हारे लिए कुछ कहने का। जिस पर हम आर्किटेक्ट को एक स्माइल देते हुए देखते हैं और वो अपने विंग्स निकाल लेता है। जबकि दूसरी तरफ जापान में एक एस रैंक गेट अपीयर हुआ होता है जिसे क्लोज करने के लिए जापान के पास अपने गोटे नहीं है क्योंकि वो जेजू आइलैंड पर Beru चबा गया था एंड इसी वजह से उनके पास अब कोई भी पावरफुल हंटर नहीं है। तो वो पहुंच जाते हैं कोरिया वालों के पास ताकि वो Sung JinWoo को ला पाए। बट हमारा बुढ़ाऊ इस चीज को होने नहीं देता है क्योंकि उन्हें जापान वालों की काली करतूतें पता चल गई थी कि ये जेजू आइलैंड पर क्या करने की कोशिश कर रहे थे, जिस वजह से वो उन्हें वापस से भेज देता है। वहीं दूसरी तरफ आर्किटेक्ट चुटकी बजाते ही JinWoo की जॉब स्पेसिफिक स्किल्स को बंद कर देता है जिसमें शेडो सोल्जर्स भी शामिल है एंड वो इस फाइट के दौरान लेवल अप भी नहीं कर पाएगा क्योंकि यहाँ आर्किटेक्ट JinWoo का फाइनल एग्जाम ले रहा है। अगर इसे JinWoo ने क्लियर कर दिया तो उसे अपने सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मिल जाएंगे। तभी JinWoo पर एक स्टेचू अपनी स्वार्ड से हमला करता है जिसे JinWoo पकड़कर तोड़ देता है एंड उसी स्वार्ड का टुकड़ा उस नाइट के मुंह पर मार देता है। इसके बाद एक एक कर बाकी के नाइट्स को भी मारता है। तभी उसके पीछे से एक स्टेचू एरो से हमला करता है जिसे तोड़ते हुए JinWoo उसी एरो से उस स्टेचू को भी मार देता है और पहले से ज्यादा गुस्से में आकर JinWoo उन सारे स्टेचूज को तोड़ रहा होता है एंड JinWoo को ऐसा लड़ता हुआ देख आर्किटेक्ट भी खुश हो जाता है। मुझे यकीन नहीं हो रहा है तुम एक इंसान होकर भी इसे अचीव कर लिया है, सच में तुम्हारी ग्रोथ काफी इंप्रेसिंग है। तभी एब्सोल्यूट बीइंग का भी स्टेचू खड़ा हो जाता है, जिस पर आर्किटेक्ट कहता है अब टाइम आ चुका है गॉड की वर्शिप करने का। और वो बड़ा सा स्टेचू JinWoo की तरफ लेजर बीम मारता है, जिसे JinWoo ब्लॉक करने के लिए अपने सामने नाइट से ले आता है। और ये सब उसने किया होता है डोमिनेटर टच से, क्योंकि डोमिनेटर टच उसकी जॉब स्पेसिफिक स्किल नहीं है, जिस वजह से JinWoo इसका यूज कर पा रहा था। जबकि वो स्टेचू हंस रहा होता है और JinWoo को अपने पांव से कुचलने की कोशिश करता है, बट वक्त रहते JinWoo वहां से हट जाता है और जंप कर उस स्टेचू के फेस की तरफ जाता है। एंड ऐसे JinWoo को अपनी तरफ आता देख वो स्टेचू लेजर बीम से हमला करता है, जिसे JinWoo डोज करता है अपना रास्ता बदल कर और उसके चेहरे के पास जाकर अपनी नाइफ से कई सारे स्लैश करता है। लेकिन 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 इससे भी उस स्टेचू को कुछ नहीं होता है। जिसके बाद क्या JinWoo अपनी देसी टेक्निक का यूज करता है और एक ही पंच में एब्सोल्यूट बीइंग के स्टेचू को नॉकआउट कर देता है एंड बाकी के नाइट्स को भी डोमिनेटर टच से जमीन पर गिरा देता है, जो देख सच में आर्किटेक्ट तालियां बजाने लग जाता है और JinWoo से कहता है अभी तो गेम बाकी है, क्योंकि तुम्हारा फाइनल टेस्ट मैं हूँ, और अपने कई सारे हाथ बाहर निकाल लेता है। तभी JinWoo को एक नोटिफिकेशन मिलती है, अगर तुमने इसे 10 मिनट में नहीं मारा तो तुम्हारा हार्ट बीट करना बंद कर देगा। उसी वक्त JinWoo को आर्किटेक्ट एक पंच मारता है, जिससे JinWoo दीवार में घुस जाता है और उसके मुंह से खून भी निकलने लगता है। एंड तभी फिर से आर्किटेक्ट एक पंच मारता है, पर वक्त रहते JinWoo वहां से हट जाता है, बट हवा में आर्किटेक्ट फिर से JinWoo को एक पंच मारता है, जिससे JinWoo तेजी से इस बार ब्लो कर देता है, जो देख आर्किटेक्ट सोचता है इसने मुझे फिर से इंप्रेस कर दिया है। एंड JinWoo के फेस पर एक पंच जड़ देता है और अपनी घटिया सी स्माइल दिखाता है, जिस पर JinWoo पंच भी कर देता है, जो खाने के बाद आर्किटेक्ट का सिस्टम भी थोड़ा सा हिल जाता है और कहता है किसे पता था इंसान के साथ लड़ने में इतना मजा आएगा, मेरी जिंदगी के इतने साल गुजर गए लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था इंसान भी इतने अच्छे ओपोनेंट्स हो सकते हैं। जबकि JinWoo उससे पूछ रहा था आखिर तुमने ये सिस्टम क्यों बनाया और मुझे ही क्यों प्लेयर चुना, एंड सबसे बड़ी बात इस वर्ल्ड में चल क्या रहा है। इसका जवाब आर्किटेक्ट यह कहकर देता है ये सब जानने के लिए तुम्हें पहले मुझे मारना होगा। एंड इन दोनों की फिर से फाइट स्टार्ट हो जाती है, जहां JinWoo आर्किटेक्ट के एक के बाद एक हाथ उड़ा रहा होता है और अपने साथ ऐसा होता हुआ देख आर्किटेक्ट अपने आसपास के स्टेचूज को फिर से खड़ा कर देता है, जो देखकर JinWoo डोमिनेटर अथॉरिटी को जमीन पर मार देता है और उन सभी को अपने से दूर कर देता है और तेजी से इधर उधर भागता है, क्योंकि एब्सोल्यूट बीइंग का स्टेचू उस पर पंचेस बरसा रहा होता है। और इन सभी से बचते हुए JinWoo फिर से आर्किटेक्ट का हाथ उड़ा देता है। एंड अब बचते हैं JinWoo के पास 3 मिनट 2 सेकेंड। तभी अपने पीछे उसे वो दिखता है जिसके ऊपर JinWoo को सबसे ज्यादा गुस्सा आता है, वो शील्ड वाला स्टेचू जिसने फर्स्ट टाइम JinWoo के बहुत बुरे हाल कर दिए थे। और इसी गुस्से में JinWoo उसके सर पर अपनी कूनी मारता है, जिससे उसका सर फट जाता है और तेजी से आर्किटेक्ट के बाकी बचे हाथों को काट देता है और उसे नीचे गिराते हुए अपना डेगर उसके गले पर रख देता है, जिस पर फाइनली आर्किटेक्ट भी अपनी हार मान लेता है। तभी JinWoo के सामने एक विंडो ओपन होती है जिसमें लिखा था तुम्हारी मेमोरीज में डाटा स्टोर है, क्या तुम उसे देखना चाहते हो या नहीं। जिस पर JinWoo कहता है यस।
एंड तुम्हें पता ही है उसमें ज्यादा कुछ नहीं था, शेडो मोनार्च और रूलर्स की फाइट थी और कैसे वो दो नमूने मिलकर शेडो मोनार्च को मारना चाहते थे। एंड JinWoo ये सब अपनी मेमोरीज में देख ही रहा होता है। Cartenon Tample में एंट्री होती है हंटर गिल्ड्स वालों की। ना ना ये कोई कोइंसिडेंट नहीं है। उस असोल्ट टीम ने बाहर जाकर हंटर एसोसिएशन को इन्फॉर्म कर दिया, जिसने बाद में हंटर गिल्ड्स वालों को बुलाया और फिर तुम अंदाजा लगा ही सकते हो जहाँ JinWoo इन सभी को एक एक पंच में नॉकआउट कर रहा था, ये सब उन्हें हिला भी नहीं पा रहे थे। एंड सच में इनकी बहुत बुरी हालत हो गई थी और उन सबके दिमाग में यही था वो यही मरने वाले हैं। तभी एक आवाज आती है, आज नहीं। और JinWoo एक ही पंच में आर्किटेक्ट के दांत तोड़ देता है और JinWoo को ऐसा देख आर्किटेक्ट कहता है तुम मेरे किंग नहीं हो। बट तभी उसकी नजर ब्लैक हार्ट पर पड़ती है एंड वो समझ आता है उसके साथ क्या हुआ है, जो मैं तुम्हें आगे बताऊंगा। एंड ऐसे आर्किटेक्ट JinWoo को गालियां देने लगता है, जो देख JinWoo उसे डैगर अटैक से मार देता है। और ये सब हो पाया क्योंकि JinWoo ने सिस्टम को अपने अंडर ले लिया। एंड अब बात रही जो मुझे तुम्हें बताना था वो ये था कि आर्किटेक्ट को ब्लैक हार्ट देखकर समझ आ गया था JinWoo को अपना वेसल नहीं सक्सेसर बनाना चाहता है। एंड इसी वजह से उसने JinWoo को अपना ब्लैक हार्ट दे दिया, जिसका मतलब क्लियर था अब शेडो मोनार्च आर्किटेक्ट को इमोर्टल नहीं कर सकता है क्योंकि वो खुद अपनी पावर JinWoo को देकर नथिंगनेस में शांति से रहना चाहता था। एंड इसी वजह से शेडो मोनार्च ने आर्किटेक्ट को बचाया नहीं। वेल ये सब तो मेरी थ्योरी है क्योंकि ये कहीं पर भी एक्सप्लेन नहीं किया गया है। बाकी तुम्हें एक सेकंड रुको, जापान के एस रैंक गेट का क्या हुआ? तो जापान वाले बुलाते हैं रशिया के एक एस रैंक हंटर को, यूरी ओरवलोव को, जो बैरियर बनाने में मास्टर था और उससे जापान वाले एक दिन के $10 मिलियन दे रहे थे। तो तुम समझ ही सकते हो ये कोई नॉर्मल इंसान नहीं था। बट ये जितना शाना बना उतने ही बुरी तरीके से मारा गया क्योंकि उसका बैरियर किसी काम का नहीं था। एंड लास्ट में तुम्हें पता ही है JinWoo को आना पड़ा जिसने उस गेट को क्लियर किया। बाकी इस वाली वीडियो पे क्लिक करके मोनार्च वार देख लो, मैं तुम्हें वहीं मिलूंगा।